पुलियाद उक्षनाओं होगे से रहा है। प्रच्छा प्रच्छा बेवस्टा जो है वह वहां बड़ा कारडा है मैं मुझे लगता है कि इस बार विजेटी इट इट निकाले की वागता है। क्या कैसे देखते हैं कि जो सीट विजेपी उनमें तो चिहाल में निजीत आई यह क्या गित आईगी। सबसे बड़ा मुद्दा यह है कि राष्टबाद के नाम पे ओड़ेते हैं। जिरु से बीजेपी को राष्टबाद के तहट मतलब काके तहिए लाइक करते हैं। राष्टबाद के तहत कि यह है कि हम विजेपी से ब्रोल हूँ व intent. और रही बात विकास की जोगी के रहते हुए उसका प्रसासा तरत शुस्त है। कि सभी लाइक करते हैं कि बहन बेटियां बड़े आराम से मतलब जाखते हैं घर से राते चाहे आऊ चाहे बाहर हो यूपी के अंदर तहीं भी आ जा सकती है इसका रिजन मतलब जाकते भी जेटी इस बार जो चुनाओ हैं कि मुद्धों पे देखते हैं कि अभर ओगा धंग के नाम पे होगा विकात के नाम पे होगए तिन मुद्धों पे होगा तो चुनाओ हिंदू-मुसिल्म होता है और अबर जो पिछले हम उससे ज्यादा बुटों है जशीकि जी समाजारी पाइटी विदायते वाज वना की धेर चलेगा, उनकी पत्ती को डिख़गी आ लिया है। तो चैदेशे सिंपैती बोट मिलेगा। सिंपैती बोट मिलेगा। इसलिए ज्यादा पूस में जिते हैं। आप को क्या लगता इज़ा कैसा चुनाओ देखने हुए। पहन बेटियां सुरक्षित है। तब भूआ करता था बहन बेटियां जा नहीं सकती ती खुले में, लोग फकड़ लेते, श्याद करते हैं। मगर आज योगी जी के राजी में ऐसा कुछ नहीं है। पहन बेटियां सुरक्षित हैं। पडिवार वाले चिंता मुच्छा के मारे बेन बेटी गई है, वो आपस तिच्छे से मारे घर आएगी, और सरकार बीजेपी की भी बनेगी, चींसावों विधान सबाप अहम गोटों से जीतेगी बीजेपी. क्या लगता है आपको जिस मेकार चुला हो रहा है, तो क्या बाटपा और सफा के भी चुला हो गए, कोई और पाईटी भी इसमें दमकम से लड़ा है? देखें तो नाथ दोग पच्छों में युगा भाटपा और सफा में, लेकिन अपके हिंदू संग्ठित है, बाबादा जो एक नाराज अला है, कि कटोगे तो कटोगे उपे हिंदू एक हो रहा है, तो देखने को मिलागी, चंडी करने उपमें, अरियाडा में आपने दोगे तो चुमाँ अमे लगता है कि नहीं जीत करने वाजपा, तो इस तिलिया विरकुल अन्पूल हो रहे हिंदू संग्ठित हो रहा है, ये मौल बहुत अच्छा तैयार हो रहा है, उसका पैणाम अपकी सिसमुंग में देखने को मिलेगा आपको, सिसमुंग पी जेपी लोग मौजूद तो जो बता रहे हैं जो इस बार चुना होगा, वह कहीं ना कहीं दोरों पाल्टियों के बीच होगा, जो 28 साल से यहां पे बीजेपी अपनी सीट नहीं जीत पाई है, तो कहीं ना कहीं लोगों ओम्मीद है कि इस बार जो हिंडू बोन है वो ठंगठित झाल्टियोंग मौजू छो